हेलो स्टूरेंड्स आम नवीन चौहत आपकर मेरे यूडूप चानल बेसिक मैसान डिपस में और इस वीडियो में मैं करने विला हूं क्लास ट्रेंथ चप्टा अर्थमाटिक प्रोग्रिशन इंसलेट इंपोर्टेंट सम् जो कि सीपसी पेपर 2020 आउटसेट डेली में पूछ impone लेता हूं है तो सबीयों कि वह इनियुल डिप्टा है ऒंग घाला है तो आए जैसे आप जानते हैं कि अमेशा सेव होता है तो तो इसलिए मैंने यहां पर equal to डाल दिया, यानि कि B में से A घटा हूँ, तो जो भी common difference आएगा, वो equally होगा, अगर C में से B को को मैं घटाता हूँ, उसके, अब देखें, अगर हम इसको solve कर लें, देखें, यहां पर B अपनी जगह पर है, यह जो B minus का है, यह left में shift होगा, तो अगर हम middle term को double कर दें, क्योंकि B हमारी middle term है, ठीक है, तो वो equal होगा, first or last term के sum के, जहां पर first term हमारी A है, और last term हमारी C है, इसी का use मैं इस sum को solve कर निकले करूँगा, और इसको हम arithmetic mean property भी कह सकते हैं, जिसमें की first or last term का जो sum होता है, वो twice होता है second term के, तो देखें, मैं यहां पर mention कर देता हूं, कि यहां पर A मेरे लिए 3K-2 है, और B यहां मेरे लिए 4K-6 है, और C यहां मेरे लिए K-2 है, तो मैं यहां पर अब लिख सकता हूं, कि 2 अब B है, B के लिए मैं लिखूँगा, 4K-6 equal होगा, C याने की K-2, प्लस A याने की 3K-2 अब देखें, यहां पर हम इसको solve कर लेंगे, तो यहां पर 2, 4 जा 8K, और 6, 2 जा 12, यह माइनस 12 होगा, यहां 3K और K, यह होगा 4K, माइनस 2 और प्लस 2 आपस में कट हो जाते हैं, अब यहां पर 8K अपनी जगे पर है, 4K ज़र आएगा, तो माइनस का हो जगा, और 12 माइनस का है, यह राइट में shift होगा, तो प्लस का हो जगा, तो 8K में से 4K गए तो बचा 4K, 4K equal to 12, तो K की value निकानने के लिए, 4, 12 के अपन में आ जगा, तो 4, 3 जा 12, तो इस तरह से K की value जो है, वो 3 आ जाती है, तो मैं आशा करता हूँ कि आपको sum समझ भाए होगा, इसी तरह कि बहुत से sums class strength के लिए पहले से upload हैं, आप उन्हें देख सकते हैं, तो मिलते हैं next video में, और नहीं sum के साथ, तब तक के लिए good bye